नमस्कार विजन आईस के नियू स्टूडे के इस अंक में आप सभी का स्वागत है इस अंक में हम आपके लिए लेकर आए हैं UPSC परिक्षा की दृष्टी से महत्पपून कुछ एहम खबरें इस अंक के साथ मैं हूँ दिपिका शर्मरा सबसे पहले नजर डालते हैं इस अंक की हेडलाइन्स पर भारत ने जलवायू परिवर्तन पर सयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिशद के प्रारूप प्रस्ताव के विरुध मतदान किया सरकार ने उच्चतम नियायाले से ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के पर्यावास में भूमिगत केबल्स पर आदेश को संशोधित करने का आगरह किया खोरियाई युद्ध की समापती पर सैध्धान्तिक रूप से सहमती प्रकट की गई उच्चतम नियायाले ने गीग वर्कर्स के लिए सामाजिक सुरक्षा की मांग करने वाली जन हितियाचिका पर केंदर सरकार को नोटिस जारी किया भारतिय प्रतिभूती और विनिमे बोर्ड द्वारा एल्गो ट्रेडिंग को विनियमित करने का प्रयास किया जा रहा है और भारतिय रिजर्व बैंक के गवर्नर ने संकट ग्रिस्त शहरी सहकारी बैंकों में सुधारों का संकेत दिया है अब खबरें विस्तार से भारत ने जलवायू परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिशत के प्रारूप प्रस्ताव के विरुध मतदान किया प्रारूप प्रस्ताव के अंतरगत संयुक्त राष्ट्र महासचिव से जलवायो संबंधी सुरक्षा जोखिम को व्यापक संगर्श निवारन रणनीतियों में एक केंद्रिय घटक के रूप में एकिकरित करने का अहवान किया गया है। प्रस्ताव में जलवायो परिवर्थन पर उप्युक्त चर्चा की मांग की गई है। यह प्रस्ताव जलवायो को अंतरग्ष्ट्रिय शांति और सुरक्षा के लिए खत्रा उत्पन करने वाले मुद्दे की रूप में चित्रित करता है। उधारन के लिए जलवायू परिवर्तन ने लोगों के जीवन को प्रभावित किया है यहां तक की साहेल और अफरीका के अन्य हिस्सों में संगर्चों में व्रिधी भी की है हालांके भारत, चीन और रूस ने इसका विरोध किया है और इसके विरुध मतदान किया है आईए जानते हैं प्रारूप प्रस्ताव के विरोध के कारणों को UNSC के कई सदस्य एतिहासिक उत्सरजन के कारण जलवायू परिवर्तन में मुख्य योगदान करता है यदि सुरक्षा परिशद इस मुद्धे पर उत्तरदायत विलेती है तो केवल कुछ देशों को जलवायू संबंधी सभी मुद्धों पर निर्ण लेने की पूरी छूट प्राप्त हो जाएगी व्यापक अंतराष्ट्वे समुदाय के साथ जलवायू संबंधी वारता के आयोजन के लिए जलवायू परिवर्तन पर सैयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क कंविंशन नामक पहले से ही एक सैयुक्त राष्ट्र पेनल विद्यमान है ये विकास शेल देशों को एक गलत संदेश प्रेशित करता है कि उनके चिंताओं को दूर नहीं किया जा रहा और विकसित देशों को UNFCCC के तहत अपने प्रतिबधताओं को पूरा करने के लिए उत्तरदाई नहीं ठहराया जा रहा है इस प्रकार सुरक्षा की आड में जलवायू परिवर्तन वारता की उपेक्षा की जा सकती है ये गलासगो में कठनाई से बनी सहमती को कमजोर करेगा क्योंकि ये संयुक्त राश्टर के कई सदस्यों के बीच विवाध उत्पन कर सकता है UNSC का मुख्याले नियुयोक में इस्थित है इसका प्रात्मिक उत्तरदाईद पर अंतराश्टर शान्ती और सुरक्षा बनाए रखना है UNSC की संवर्चना में 15 सदस्ये शामिल हैं जिनमें 5 स्थाई और 10 अस्थाई हैं सदस्ये हैं चीन, फ्रांस, रूस, ब्रिटेन और अमेरिका और यदि बात करें अस्थाई सदस्यों की तो महा सभाद्वारा दो वर्ष के कारेकाल के लिए चुने गई सदस्ये अस्थाई सदस्ये होते हैं भारत ने जनवरी 2021 में एक अर्स्थाई सदस्य की रूप में अपना दो वर्ष का कारेकाल शुरू किया है। हाला कि सायुक्त राष्ट्र के अन्ने अंग सदस्य देशों को सिफारिशे करते हैं परन्तु निर्ण लेने की शक्ति केवल सुरक्षा परिशत के पास ही है। सरकार ने उच्चतम न्यायाले से ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के पर्यावास में भूमीगत केबल्स पर आदेश को संशोधित करने का आगरह किया। विद्युत मंत्राले तथा नवीन और नवीकर्णिय उर्जा मंत्राले ने संयुक्त रूप से इन कारणों से आदेश को संशोधित करने का आगरह किया है। विद्युत लाइनों को भूमीगत करना तकनीकी रूप से संभव नहीं है। इसके अतेरिक्त इस्तिक्षेत्र से उत्पादित नवीकर्णे उर्जा की लागत भी अधिक हो जाएगी। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के लिए शिकार, पर्यावास शरण, हरितिकरन पर योजनाई जो सुष्क घास भूमियों को वन्यक शेत्रों में बदल देती हैं आदी ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के लिए अन्यक खत्रे हैं। इसके अतेरिक्त पवन टर्बाइनों और विद्यूत पारिशन लाइनों के टकराने से ग्रेट इंडियन बस्टर्ड की मृत्यू का खत्रा विद्यमान रहता है। अब बात करते हैं ग्रेट इंडियन बस्टर्ड सनरक्षन के लिए भारत सरकार द्वारा किये गए उपायों की। इच बीच में उपजी लंबी घास शामिल है। ये सिंचित क्षेत्रों से दूर रहता है। राजस्थान में इनकी संख्या सबसे अधिक है। और ये भारतिय उपमहाद्वीप के लिए स्थानिक प्रजाती है। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को भारतिय वन्यजीव सरन्रक्षन अधिनियम 1972 की अनुसूची एक में सूची बद्ध किया गया है। प्रवासे प्रजातियों पर कंवेंशन यानि CMS में तथा वन्यजीवों और पादुपों की लुप्त प्राय प्रजातियों की अंतराश्ट्रे व्यापार पर कंवेंशन के परिशिष्ट एक में ये सम्मेलित है। इसके अलावा अंतराश्ट्रे प्रकृति संद्रक्षन संग, IUCN की लाल सूची में ये क्रिटीकली एंडेंजर्ड की रूप में भी सूची बद्ध है। राजस्थान में राश्ट्रे मरु उद्यान अभ्यारण्य, गुजरात में नलिया, महाराश्ट्र में वरोरा और करनाटक में बेलारी ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के महत्वपून स्थल हैं। कोरियाई युद्ध की समाप्ति पर सैध्धान्तिक रूप से सहमती प्रकट की गई। कोरिया युद्ध के बारे में। इस युद्ध की शुरुवात जून 1950 में सोवियत संग समर्थित साम्मेवादी उत्तर कोरियाई द्वारा 38वी समानांतर रेखा पर घुसपैट के साथ हुई थी। या तब वे है कि ये रेखा उत्तर कोरिया और दक्षन कोरिया के मध्य सीमा का निर्मान करती है। दक्षन कोरिया का समर्थन करने वाले अमेरिकी सैनिक युद्ध में शामिल हो गए। तथा चीन और USSR द्वारा समर्थित उत्तर कोरियाई सेना को पीछे धकेल दिया गया। साक्षर करता के रूप में शामिल नहीं था और युद्ध पर स्थाई विराम भ्रांति जनक बना रहा। संक्षेप ने कहें तो युद्ध कभी समाप्थी नहीं हुआ था। हालां कि 38.2.2 मील को शामिल करते हुए एक वी सैन्य कृत क्षेत्र बनाया गया था। लेकिन दोनों प्रक्ष वहां मजबूत सैन्य उपस्थिती बनाये रखते हैं। उचितम नियाले ने गिग वरकर्स के लिए सामाजिक सुरक्षा की मांग करने वाली जनहितियाचिका पर केंद्र सरकार को नोटिस जारी किया। उचितम नियाले ने इस तथे की जाच करने का भी निडने लिया है कि क्या सामाजिक सुरक्षा कवर प्रदान करने के लिए गिग वरकर्स को भी असंगठित श्रमिकों की रूप में माना जा सकता है गिग वर्कर पद उन श्रमिकों को संदर्भित करता है जो निश्चित वेतन दिर्ग कालिक अनुबंद इतियादी जैसे पारमपरिक नियोकता कर्मचारी संबंधों से बाहर होते हैं पहली बार गिग वर्कर्स को सामाजिक सुरक्षा संधिता 2020 के अंतरगत शामिल किया गया था इसके अतिरेक्त गिग वर्कर्स के लिए एक सामाजिक सुरक्षा कोश का भी गठन किया जाएगा ठेकर श्रम अधिनियम, कर्मचारी प्रतिकर अधिनियम आदी सभी लागू सामाजिक सुरक्षा कानूनों के अर्थ में गिग वर्कर्स को कामगार की परिभाशा के तहट शामिल करने की मांग की जा रही है सामाजिक सुरक्षा में जीवन और दिव्यांगता कवर, स्वास्त एवं मातरित्व लाग, व्रिद्धावस्था सुरक्षा आदी जैसे मुद्धे शामिल होंगे सॉफ्ट्वियर डेवलपर्स, क्रियेटिव और मार्केटिंग प्रोफेशनल्स आदी की मांग के साथ भारत ओनलाइन श्रम बाजार में 24 प्रतीशत हिस्सेदारी के साथ वैश्विक गिग एकोनमी का नेतरित्व करता है भारतिय वाडिजी एवं उद्योग मंडल एसो चेम की एक रिपोर्ट के अनुसार भारत के गिग शेतरक के वर्ष दो हजार चौबीस तक 17 प्रतीशत की चक्र व्रधी वार्षिक व्रिधी दर से बढ़कर 455 विलियन अमरीकी डॉलर होने की उमीद है सामाजिक सुरक्षा सन्हिता 2020 के तहट गिग वर्कर्स प्लैटफोर्म वर्कर्स का समान आर्थी के रूप में उप्योग किया गया है हालां कि platform करमी वे होते हैं जो Zometo या Swiggy जैसे online platform के माध्यम से संगठनों या व्यक्तियों तक पहुचते हैं और सेवाए प्रदान करते हैं या विशिष्ट समस्याओं का समाधान करते हैं भारतिय प्रतिभूती और विनिमे बोर्ड से भी द्वारा एल्गो ट्रेडिंग को विनियमित करने का प्रयास किया जा रहा है एल्गोरिदम ट्रेडिंग या एल्गो ट्रेडिंग कम्प्यूटर प्रोग्राम के माध्यम से की जाती है ट्रेडर्स का क्रेविक्रे करती है भारतिय शेयर बाजारों में लगभग 50 प्रतीशत दैनिक ट्रेडिंग एलगो ट्रेडिंग के एक उन्नत रूप के माध्यम से संपन्न होती है आईए अब बात करते हैं एलगो ट्रेडिंग के लाब के बारे में ये तीव्र गती पर उच्छ मात्रा में ओडर दे सकता है लेंदेन की लागत में कमी ला सकता है अलग-अलग कीमत वाले शेयर्स की पहचान कर सकता है व्यापक मूले परिवर्तन से बच सकता है और ये बिना किसी मानवियत रुटी के अत्यधिक सटीक है अब बात करते हैं इसके विनियमन की आविशकता क्यों हुई भारत में एलगो ट्रेडिंग वर्ष 2008 में शुरू हो गई थी किन्तो 2015 में ये तथ्य उजागर हो चुका था कि नैशनल स्टॉक एक्सचेंज ने कुछ चैनित एलगो ट्रेडर्स को ही प्रा के बारे में प्रस्तावित से भी मानदंड लागो होने के बाद एलगो ट्रेडिंग की मात्रा में गिरावट की संभावना है क्योंकि प्री प्रेडिंग रणनीतियों का अनुमोधन एक जटिल मामला हो सकता है सभी एलगो रणनीतियों को उनके जटिल प्रकृति के कारण एक्सचेंजों द्वारा अनुमोधित नहीं किया जा सकता है। एक्सचेंजों के अनुमोधन के लिए एलगो प्रोग्राम प्रसूत करने का अर्थ ये होगा कि वेंडर्स को अपने फॉर्मूले का प्रकटी करन करना पड़ सकता है। भारती रिजर्व बैंक के गवर्नर ने संकट ग्रिस्त शहरी सहकारी बैंकों में सुधार का संकेत दिया है। पांच लाक रुपे तक जमा बीमा का भुखतान किया गया था। आईए जानते हैं UCB इसके बारे में। आईए बात करते हैं UCB से संबंधित मुद्धों के बारे में। उसी B में प्रबंधन संबंधि मुद्धे विद्यमान हैं क्योंकि कभी-कभी नेहित राजनीतिक हितों से इनकी कारे प्रणाली प्रभावित होती है। ये अधिकांश एकल शाखा बैंक हैं और उनमें सहसंबंध परिसंपत्ती जोखिम की समस्या बनी रहती है। यदि व्यापक स्तर की स्थानिय समस्या है तो पूरा बैंक बंध हो सकता है। व्यावसाइकता की कमी जैसे लागत कम रखने के लिए स्थानिय लोगों को कारे पर रखना आदी। गैर निश्पादित आस्ती तथा लाब प्रदता का मुद्धा। आईए अब एक नजर डालते हैं अन्य सुर्खियों पर। नया क्वाड भारत इसराइल सैयुक्त राज्य अमेरिका और सैयुक्त अरब अमिरात का नया समुह। मार्च 2022 में विदेश मंत्रियों की पहले व्यक्तिगत बैठक आयोजित कर सकता है। नय क्वाड को आर्थिक सहयोग के लिए एक अंतरराष्ट्रिय मंच की रूप में इस्थापित करने का हिर्णने लिया गया है। ये मध्यपूर्व और एशिया में आर्थिक एवं राजनीतिक सहयोग का विस्तार करने तथा समुद्री सुरक्षा को बढ़ाने का प्रयास करता है। को लेंडिंग या सह उधार मॉडल हाल ही में बैंकों को पूर्व समझोते के आधार पर सभी पंजीकृत गयर बैंकिंग वित्य कमपनियों के साथ सहरिन देने की अनुमती प्रदान करने के आर्बियाई के हाल या निर्ने पर आपत्ती दर्ज की गई है। सह उधार या सह उत्पत्ती एक ऐसा ढांचा है जहां बैंक और गैर बैंक प्रात्मिक्ता प्राप्तक शेत्र को रिंड देने के लिए रिंड के संयुक्त योगदान की विवस्था करते हैं। इसका उद्देश्य वहनिय लागत पर अर्थेवस्था के असेवित और अल्प सेवित वर्ग के लिए रिंड प्रवाह में सुधार करना है। ऐसा इसलिए संभव है क्योंकि बैंको द्वारा प्रदत निधी की लागत कम होती है और NBFC की टीर टू केंद्रों से परे अधिक पहुँच होती है। सूपर सोनिक मिसाइल असिस्टेड टॉर्पीडो यानि स्मार्ट हाल ही में रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन डियार्डियों ने ओडिशा के वीलर द्वीप से लंबी दूरी के सूपर सोनिक मिसाइल असिस्टेड टॉर्पीडो यानि स्मार्ट का सफल पर किया गया है असम एग्रिफिन जमहार यह अपनी तरह का पहला कोश है इसकी संकल्पना एग्रिबिजिनस एंड रूरल त्रान्स्वर्मेशन प्रोजेक्ट द्वारा की गई ये असम सरकार की विश्व बैंक द्वारा वित्पोशित परियोजना है ये कोश बैंको सुख्म वित्प संस्थानों, मूल्य श्रंकला वित्प दाताओं, बीमा कंपनियों आदी जैसे वित्प्य सेवा प्रदाताओं द्वारा नवाचारों के परिक्षन और परिक्षन किये गए नवाचारों के समवर्धन में सहायता करेगा ये बदले में कृशी व्यवसाय क्षेत्र के लाभार्थियों के लिए वित्तिय सेवाओं तक पहुच बढ़ाने में मदद करेगा ये कोश राज्ये में कृशी व्यवसाय क्षेत्र में बड़े पैमाने पर वित्तिय सेवाएं प्रदान करने के लिए नवीन दृष्टी कूणों का समर्थन करने में मदद करेगा कृशी फोटो वोल्टिक कोचीन इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेट ने बड़े पैमाने पर एग्रिवोल्टिक कृशी पद्यत्य वक्सित की है एग्रिवोल्टिक फसल और सौर उर्जा उत्पादन की एक मिश्रित प्रणाली है इसमें एक ही भूमिक शेत्र पर एक ही समय में सौर पैनलों के नीचे फसलों का उत्पादन किया जाता है ये सतत विकास प्राप्त करने के प्रयासों में एक उभर्ती हुई प्रनाली है जो भोजन और उर्जा उत्पादन को जोडती है एग्री वोल्टिक प्रनाली में PV मोड्यूल को एक जुकाव कोंड पर संस्थापित किया जाता है ये कोंड संस्थापन स्थल की उँचाई के बराबर होता है एग्री वोल्टिक प्रनाली विद्यूत उत्पादन और क्रिशी उपज दोनों को प्राप्त करके वर्तमान परिस्थितियों को नियंत्रित करती है और्बिटिंग सेटेलाइट केरिंग एमिच्योर रेडियो यानि आसकर वन आसकर वन को दिसंबर 1961 में सफलता पूर्वक लॉंच किया गया था ये पहला गैर सरकारी उपग्रह था जिसे निजी नागरिकों द्वारा बनाया गया था ये एक अन्य प्रात्मेक मिशन के द्वित्यक पेलोड के रूप में अलग होने के बाद अपनी कक्षा में पहुँचने वाला पहला उपग्रह था इसे वायूमंडल के ठीक ऊपर निम्नभू कक्षा में स्थापित किया गया था और स्थापना के बाद इसका कार्य मौर्स कोड में हाई अक्षरों को प्रसारित करना था वर्ष 1961 में आसकर वन के प्रक्षिपन के बाद से अव्यवसाई रेडियो उपग्रहों के लिए आसकर नाम रखने की परंपरा रही है अब तक 111 उपग्रहों को आसकर की रूप में नामित किया गया है जेम्स वेब स्पेस टेलिस्कोप जेम्स वेब स्पेस टेलिस्कोप नासा का सबसे सक्तिशाले टेलिस्कोप है इसे 22 दिसंबर के आसपास प्रक्षिपित किया जाना है गेहन ब्रम्हांड की समझ विक्सित करने के लिए ये प्रित्वी से परे सबसे बड़ी वैदशाला होगी इसे नासा, यूरोपिय अंतरिक्ष एजेंसी और कनाडाई अंतरिक्ष एजेंसी के बीच एक अंतरराश्ट्रिय साजेदारी के तहत विक्सित किया गया है इसे हबल स्पेस टेलिसकोब का उतराधिकारी या प्रतिस्थापन माना जा रहा है हबल प्रित्वी के चारों और 570 किलोमीटर की उचाई पर परिक्रमा कर रहा है वेब प्रित्वी की परिक्रमा नहीं करेगा ये प्रित्वी से लगभग 1.5 मिलियन किलोमीटर दूर सूर्य की परिक्रमा करेगा काशे विश्वनाथ धाम कोरिडोर वारनसी काशे विश्वनाथ धाम कोरिडोर, काशे विश्वनाथ मंदिर और गंगा नदी के घाटों को आपस में जोडता है काशे विश्वनात मंदिर को गंगा नदी के तट से जोड़ने के लिए एक सुगम मार्ग के सुरुजन की एक परियोजना के रूप में श्री काशे विश्वनात धाम की परिकल्पना की गई थी ये तीन संकल्पो, स्वच्छता, सुरुजन और आत्म निर्भर भारत की दिचा में निरंतर प्रयास पर आधारित है इस परियोजना का उद्देश्य घाटों और मंदिर के बीच तीर्थ यात्रियों एबं भक्तों की सुगम आवाजा ही सुनिशित करना है न्यू कैलेडोनिया, फ्रांस न्यू कैलेडोनिया के फ्रांसिसी द्वीब खेत्र में मतदाताओं ने एक जनमत संग्रहे में फ्रांस का हिस्सा बने रहने का विकल्प चुना है ग्यातव्वे है कि स्वतंत्रता समर्थक शक्तियों द्वारा इस जन्मत संग्रहे का बहिशकार किया गया था अब बात करते हैं न्यू कैलेडोनिया की राजनी दिक्विशिष्टाओं के बारे में इसकी राजधानी नौमिया है वर्ष 1998 के नौमिया समझोते के तहत न्यू कैलेडोनिया को फ्रांसिसी विधिक प्रणाली के भीतर सीमित स्वायतता प्राप्त है ये ऑस्ट्रेलिया से लगभग 1500 किलोमीटर पूर्व में दक्षिन पश्चिमे प्रशान्त महसागर में स्थित है इसमें न्यू कैलेडोनिया द्वीप, लॉयल्टी द्वीप समुह, बेलेप द्वीप समुह और आईल ओफ पाइंस शामिल है बात करें इसकी भॉगोलिक विशिष्टाओं की तो माउंट पनियों उच्चतम बिंदू है और डायहोट नदी यहां की सबसे लंबी नदी है अपनी विविदितापोन भितियों और संबंधित पारिस्तिकी तंत्र के कारण द्वीप के लैगून्स को वर्ष 2008 में यूनेसको के विश्व धरूहर स्थल के रूप में नामित किया गया था इसके साथ ही ये अंक समाप्त होता है अगले अंक में आपसे फिर मुलाखात होगी अन्य महत्वपून खबरों के साथ तब तक अपना ख्याल रखिए नमस्कार